सीन स्टार्ट होता है दो पैंडा से, जो अब आमने सामने आ गए थे। एक पैंडा जहां मिस्टी माउंटेन से बिलोंग करता था, वहीं दूसरा फेडरेशन से बिलोंग करता था। वो मिस्टी माउंटेन की पैंडा की तरह छोटा नहीं था, वो एक अडल्ट था और कुंफू पैंडा फिल्म के पो जैसा था। वैसे ये दो पैंडा रिश्तेदार थे जो कि एक ही जू में पले बढ़े थे और एक टाइम में लड़कियों की फेवरेट बन गए थे। शायद इसी वजह से बड़ा पैंडा छोटे पैंडा से जेलस हो रहा था, क्योंकि उसे लग रहा था कि छोटे पैंडा ने उससे पहले गर्लफ्रेंड बना लिया है, वो लाइफ में छोटू से पीछे रह गया है, जबकि जू में वो ज्यादा पॉपुलर था। बताओ बताओ मुझे, तुम जिस लड़की को बचाई थे वो क्या तुम्हारी गर्लफ्रेंड थी? बोल के बड़ा पैंडा एनेक्शियस हो रहा था। पर जब छोटू पैंडा हाँ में जवाब दे देता है, अरे हाँ वो तो मेरी ही गर्लफ्रेंड थी, मैं तो उससे हर रोज बात करता हूँ, सेल्फी भी शेयर करता हूँ, बोल के जैसे ही छोटू पैंडा जवाब देता है, बड़ा पांडा गुस्से से उबलने लगता है। अब छोटे पांडा से लड़ाई इनएविटेबल था। छोटे पांडा को सजा देना बेहद जरूरी था। गुस्से में बड़ा पांडा छोटे पांडा की ओर अटैक करने के लिए झपटता है। अपने बैचलरेट पंच से वो छोटे पांडा को घायल करने की कोशिश करता है। वैसे छोटा पांडा बाल बाल बच तो जाता है, पर ऐसे अजीबोगरीब अटैक से वो भी दंग रह गया होता है। बैचलरेट पंच, बैचलरेट किक, भला ये कैसा अटैक है? अपने अटैक का ऐसा नाम भला कौन रखता है? अरे अरे पांडा फिर से बावला हो गया है, दूसरों के रिलेशनशिप से देखो जलने लगा है, पर बेचारा करे भी क्या, वो बहुत दिनों से सिंगल जो है। बोल के आयरन नाइट्स जहां बातचीत कर रहे थे, अपने लीडर की गॉसिप कर रहे थे, वहीं छोटा पांडा भी अटैक मोड में आ गया था। जो करना है करो, मैं तुमसे नहीं हारूंगा, बोल के पांडा डुअल एलिमेंट को यूज करने लगा था। ब्लेजिंग फिस्ट और फ्रोजन फिस्ट से वो बड़े पांडा पे टूट पड़ा था, पर बड़ा पांडा भी कुछ कम नहीं था, वो भी बचरोट किक से ब्लेजिंग फिस्ट और फ्रोजन फिस्ट को ब्लॉक करने लगता है। ईंट का जवाब वो पत्थर से देने लगता है। बड़ा पांडा उतने में नहीं रुकता, बड़ा पांडा तो लव हॉर्न सीजिंग क्लॉ का यूज करने लगता है और उससे छोटा पांडा को उठा के कहीं दूर फेंक देता है। पर क्या इतना काफी था छोटे पांडा को हराने के लिए? बिल्कुल नहीं। छोटा पांडा तो अपने आप को बूस्ट करने लगा था और अपने बूस्टेड एनर्जी से वो बड़े पांडा पे किक पे किक मारने लगा था, पंचेस पे पंचेस मारने लगा था। हम्म, लगता है तुम बहुत डेवलप हुए हो, तुमसे लड़के मजा आ रहा है, पर मजे का टाइम खत्म हुआ, तुमसे अब सीरियसली लड़ना पड़ेगा। बोल के जैसे ही बड़ा पांडा अपने बॉडी को की एनर्जी से घेरने लगता है, वैसे ही छोटा पांडा भी अपना नेक्स्ट मूव चलने लगता है। आ जाओ, कौन डरता है तुमसे, बोल के वो अपना ultimate move crimson lotus solar flare को एक्टिवेट कर लेता है, जिसकी वजह से चारों तरफ हीट बढ़ने लगती है और एक फायर स्पीयर छोटे पांडा को घेर लेता है। ये वही अटैक था जो छोटा पांडा नाइन टेल फॉक्स से सीखा था, जिसे वो ऑस्ट्रेलिया की बीस्ट के अगेंस्ट यूज किया था और अब उसी पावर के साथ बड़ी पांडा के स्पिरिचुअल फॉर्म के अगेंस्ट यूज करने लगा था।
देखते ही देखते घमासान लड़ाई होने लगता है, जहां कोई किसी के गर्दन को काट रहा होता है तो कोई किसी के बट को काट रहा होता है, जिससे जोरदार एनर्जी निकल रहा होता है, चीखना चिल्लाना निकल रहा होता है। पर उनका बहस किस लिए हो रहा होता है? बस इसीलिए कि जू में कौन ज्यादा पॉपुलर था, किसको जू में सुंदर सुंदर लड़कियां और किसको आंटीज के द्वारा देखभाल किया जा रहा था। दूसरे चाहे उनके फाइटिंग को मीनिंगलेस बताएं, पर उनके लिए वो बहुत बड़ा मसला था जिसको सॉल्व करना बहुत जरूरी था। देखते ही देखते घंटों बीत जाते हैं और एक टाइम पे उनका लड़ाई खत्म होता है। वैसे उनके बैटल में एक बात पहले से ही डिसाइड कर लिया गया था कि जो जीतेगा वही जू में सबसे ज्यादा पॉपुलर था और वही सबसे पहले एक गर्लफ्रेंड बना पाएगा। जैसे ही किंगजाओ छोटे पांडा के पास पहुंचता है, वो उसे बहुत बुरी हालत में पाता है। पर पांडा और किंगजाओ की बातों से हमें साफ पता चलता है कि बड़ा पांडा अब रिट्रीट कर लिया था, पर वो हार के रिट्रीट किया था या किसी और वजह से, ये तो सीक्रेट का सीक्रेट ही रह गया था। जहाँ किंगजाओ छोटे पांडा को वापस मिस्टी माउंटेन ले जाने लगता है, उसे वहाँ ट्रीट करने ले जाने लगता है, वहीं दूसरी ओर बड़ा पांडा अपने आयरन नाइट्स के साथ फेडरेशन की ओर जा रहा होता है और वो जाते जाते बहुत खुश हो रहा होता है। छोटे पांडा की फ्यूचर ब्राइट हो बोल के विश कर रहा होता है। पर बड़ा पांडा एक चीज भूल गया था जिसकी वजह से वो एक्चुअली सवाना आया था। बड़ा पांडा मून वुल्फ और ब्लड वुल्फ के कॉर्प्स को फेडरेशन ले जाने के लिए आया था, जिसे वो बिल्कुल भूल गया था। पर अब पछताने से क्या फायदा जब उन कॉर्प्स को मिस्टी माउंटेन अपना बना चुका है। सीन शिफ्ट होता है मिस्टी माउंटेन में, जहां जियो बहुत अच्छे मूड में था और वो अच्छे मूड में हो भी क्यों ना। जियो को अब लाइट एट्रीब्यूट का और जो मिल गया था। वैसे लाइट एट्रीब्यूट का और उसे रेल्म ऑफ स्टील में मिला था। उसका अमाउंट बहुत ज्यादा तो नहीं था, पर इतना भी जियो को खुश करने के लिए काफी था। तभी मिस्टी माउंटेन में गोल्डन आंट एंट्री मारता है और वो सीधा जियो के पास चला आता है। जियो को ग्रीट करता है और उसे अपना अपडेट देने लगता है। इन तीन सालों में गोल्डन आंट अपने आप को काफी इंप्रूव किया था और इसका सबूत उसके तन बदन का घाव था। जियो लाइफ ऑफ एसेंस की बारिश करने लगता है और गोल्डन आंट के घाव को हील करने लगता है। मास्टर, मैं इस बार अकेला नहीं आया हूँ, मैं अपने साथ इस बार कुछ कंपेनियंस को लेके आया हूँ, बोल के गोल्डन आंट अपने साथ आए ड्रैगन्स को जियो के साथ इंट्रोड्यूस कराने लगता है। जियो को पहले से ही कुछ अननोन क्रिएचर्स के प्रेजेंस का फीलिंग आ रहा था, पर वो गोल्डन आंट के कंपेनियंस होंगे ये उसे नहीं पता था। गोल्डन आंट के साथ आए हुए तीन ठो ड्रैगन इनिशियल लेवल के ड्रैगन थे, जो कि फिलहाल के लिए तो उतने पावरफुल नहीं थे, पर जियो के साथ रह के मिस्टी माउंटेन में ट्रेन होके वो फ्यूचर में बहुत पावरफुल हो सकते थे, ट्रू ड्रैगन बन सकते थे। जियो भी ये बात अच्छे तरीके से समझ गया था। ड्रैगन्स को मिस्टी माउंटेन में ऐड करना मतलब मिस्टी माउंटेन का पावर जो बढ़ाना था। जियो ये सब देख के खुश हो ही रहा था कि बुल डीमन वहां दौड़ के चला आता है और अपने साथ वो बेहोश नाइनटेल फॉक्स को लाया होता है। मास्टर, मास्टर, नाइनटेल फॉक्स को कुछ हो गया है, एल्डर सिस्टर पता नहीं क्यों उठ नहीं रही है, बोल के बुल डीमन घबराते हुए जियो के पास आता है। जियो नाइनटेल फॉक्स को देखते ही समझ जाता है कि नाइनटेल फॉक्स अब इवॉल्व होने वाली है, पर उसके बॉडी में अब दूसरी एक एनर्जी आ गई है। शायद उसके प्रीडिसेसर्स की, उसके पूर्वजों की एनर्जी अब नाइनटेल फॉक्स में समाने लगी है। इसलिए जियो बुल डीमन को एक एडवाइस देता है, एडवाइस कि वो नाइनटेल फॉक्स को स्पिरिचुअल पूल में ले जाए और उसे वो स्पिरिचुअल पूल में लिटा दे।
सीन शिफ्ट होता है स्मोक सिटी में, जहां साउजिन अपने लिए एक अपार्टमेंट ले ली थी। उस अपार्टमेंट में वो क्यानकिन, व्हाइट टाइगर और अपने भाई के साथ रह रही थी। साउजिन का भाई और व्हाइट टाइगर दिन भर बस गेम्स खेलते रहते थे और लगातार इलेक्ट्रिक बिल बढ़ाते रहते थे। इसी की वजह से व्हाइट टाइगर को साउजिन जोरदार पिटाई भी देती थी, पर क्या फायदा, उसके मोटे दिमाग में कुछ घुसती जो नहीं थी। वहीं क्यानकिन भी थी जो दूसरे से उल्टा हमेशा अपने बॉडी को कल्टीवेशन में बिजी रखती थी। अब क्यानकिन थर्ड ट्रांसफर ऑर्डर में पहुंच गई थी और तो और कुछ न्यू स्किल्स भी पा ली थी। अब क्यानकिन दूसरों के ब्लड को कंट्रोल कर सकती थी और तो और दूसरों के ब्लड से अपने आप को हील भी कर सकती थी। बस इतना ही नहीं, वो अपने सीड को दूसरों के बॉडी में डाल भी सकती थी और अपने सीड को एक्सप्लोर करके वो एनिमीज को मार भी सकती थी। क्योंकि क्यानकिन इतने सारे न्यू स्किल्स पा ली थी तो अब टाइम आ गया था कि वो मिस्टी माउंटेन वापस चली जाए और अपने प्यारे मास्टर से मिलके वापस आए, उससे थोड़ा तारीफ बटोरे।